एक दिन मैंने सपने में अपनी मोत को पड़े करीब से देखा कफन में लिप्टा तन वे जलते हुए शरीर को देखा लोग खड़े हुए थे हाथ बांद कर कुछ लोग परिशान थे कुछ लोग ओदास थे और कुछ लोग अपनी हसी छुपा रहे थे मैं दूर खड़ी ये सारा मंजर देख रही थी अचानक कोई मेरे पास आया और अपना हाथ बढ़ा कर मेरा हाथ थाम लिया मैंने जब उनका चेहरा देखा तो मैं हैरान हो गई मेरा हाथ थामने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा भगवान था मेरे प्रभू के चेहरे पर मुस्कान थी और वह मेरे पास नंगे पाउं आया था जब देखा मैंने उसकी तरफ जिग्यासा भरी नजरों से तो मेरा प्रभू हसकर बोला तूने रोज दो बार मेरा नाम जपा था आज मैं उसका करज चुकाने आया हूँ मैंने प्रभू की जब से बाते सुनी तो मैं अपनी बेवकूफियों पर रो पड़ी फिर मैंने सोचा जिसको मैंने हर दिन दो बार ही जपा था वो बचाने आया है और जिसमें मैं हर घड़ी रमी रही वो लोग मुझे शम्शान पहुचाने आये हैं तब ही मेरी नींद से आँखे खुल जाती हैं और मैं अपने आपको विस्तर पे हींच पाती हूँ मैं सितनी नादान हूँ इस हकीकत से अंजान हूँ हम जब गलत होते हैं न तो हम कॉंप्रमाइज चाते हैं और दूसरे गलत होते हैं तो हम जस्टिच चाते हैं भूल होना प्रकती है, मान लेना संस्कृती है और सुधार लेना प्रकती है